नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल poultry knowledge पे स्वागत है। तो दोस्त, ये इमेज देख के हम लोगों को बहुत ही इंटरेस्ट आ रहा है कि ये किस तरह से बनाया, इसका रिजल्ट क्या है। तो दोस्त, ये ऑनलाइन पे मैं बहुत दिनों से ये इमेज देख रहा था और बहुत सारे कमेंट्स मुझे ऐसा भी देखने के लिए मिल रहा था कि सर ये सक्सेस है कि नहीं। तो दोस्त, आज पूरी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करूंगा आप सभी के साथ कि इसको आप किस तरह से बना सकते हो और इसको बनाने का जो फ़ायदा है हम लोगों को किस तरह से मिलेगा। क्योंकि देखिए, ये एक्चुअली litter का दरकार नहीं पड़ेगा। जो आज की मार्केट में जो litter हम लोग बिछावन करते हैं उसका प्राइस चला गया, एक टन को अगर पकड़ के चलिए तो चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार में बिक रहा है। तो दोस्त, वो litter एक लॉट में आपका वेस्टेज होता है, हम लोगों का वेस्टेज होता है। लेकिन इस तरह से एक बार बना लीजिएगा तो उसमें वो litter का वेस्टेज नहीं होगा। तो दोस्त, लेकिन इसको बनाने के एक फ़ायदा है और उसके साथ इसका नेगेटिवनेस भी है। एक एक पॉइंट करके मैं बताऊंगा, आप सभी के साथ डिस्कस भी करूंगा। तो दोस्त, उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं कर लेता हूं कि अगर मेरे चैनल पे कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसा ही वीडियो मैं हर रोज़ देता रहता हूँ, जाके आपके पास पहुँचे, आप उसको चेक कर पाए। और वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर पोल्ट्री फार्म भाई को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। तो दोस्त, सबसे पहला बात है, इस तरह से अगर आप सेट बनाने के लिए सोच रहे हो तो सेट का जो लॉन्ग है, जो हाइट है, उसको डेफिनेटली इससे बड़ा रखना होगा, क्योंकि जितना भी नेट आप कर दीजिए उसमें फैन का रिक्वायरमेंट आपका पड़ेगा ही पड़ेगा। और दोस्त, ये जो सेट है आप देख पा रहे हो, इसमें फैन का मतलब देने में थोड़ी सी दिक्कत आएगा, लेकिन थोड़ा सा अगर हाइट में लंबा होगा तो ये जो फैन का प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्त, इसके साथ ऐसा नहीं ये नेट के ऊपर अगर ड्रॉपिंग करेगा, वो जो ड्रॉपिंग है नीचे चला जाएगा मिट्टी में, ऐसा तो होगा, लेकिन नीचे में जो ड्रॉपिंग पड़ रहा है उसको भी आपको दो तीन दिन अंतर अंतर उसको क्लीन सफाई करना होगा, क्योंकि जो litter के साथ हम लोग litter रैकिंग करते, जो मुर्गियों का बीट होता है वो सूख जाता है। लेकिन इस तरह से अगर मिट्टी में ड्रॉपिंग करेगा तो सूखने का जो टाइम है थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा और उसके साथ उसमें एक अलग ही स्मेल निकलेगा, जो एमोनिया स्मेल है वो बहुत ज़्यादा आएगा। तो दो तीन दिन छोड़ के अगर आप क्लीन कर लीजिएगा तो उसमें जो स्मेल का प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन एक दिक्कत इसमें आता है, मुझे जो लग रहा है, मैं मेरे नज़र पे बोल रहा हूँ, यह है विंटर सीज़न में। तो दोस्त, हम सभी को पता है विंटर सीज़न में हम लोगों को बहुत दिन, मतलब दस बारह दिन तक पूरा मुर्गियों को पैक्ड अप करके रखना पड़ता है, जाके मिट्टी से जो ठंड ऊपर में आता है फार्म में, वो जाके ना आए, पूरा शेड में ही हम लोगों को litter बिछावन करके रखना पड़ता है, जाके मिट्टी का ठंड जो है वो ऊपर आके चिक्स में ना आए। तो दोस्त, इसमें थोड़ी सी ये दिक्कत है, कि मान लीजिए कि आपका विंटर का बैच चल रहा है तो ये जो नेट के ऊपर चिक्स पड़ा है, नीचे में तो आप कुछ बिछा हुआ नहीं करोगे, अगर करोगे तो उसमें ड्रॉपिंग आएगा। तो आपको मिट्टी को ढकने के लिए कुछ इंतज़ाम करके रखना होगा, जाके मिट्टी से जो ठंड आए वो चिक्स में ऊपर ना आए। पर्दा को गिरा के रखने से अगर ड्रॉपिंग आप क्लीन नहीं करोगे इसमें, तो ड्रॉपिंग का जो स्मेल होगा वो फार्म के अंदर बहुत हद तक बढ़ जाएगा, क्योंकि वो सूखेगा नहीं। और जो पानी वानी का जो आप देख पा रहे ड्रिंकर, उसमें भी थोड़ा बहुत पानी तो गिरता रहता है, तो ड्रॉपिंग के साथ मिक्स होके अमोनिया जो स्मेल है वो बहुत हद तक बढ़ जाएगा। आपको क्लीन करना है, लेकिन इस तरह से एक बार अगर आप खर्चा करके सेट बना लोगे तो उसमें आपका जो litter का प्राइस है वो सेफ हो जाएगा, क्योंकि हर लॉट में मान के चलिए कि 2000 का सेट है तो उसमें 8000 रुपया का litter ही लग जाता है। अगर आप तीन इंच ढाई इंच पकड़ के चलिए, थोड़ा करके litter भी दीजिएगा तो 8000 का अभी का मार्केट प्राइस में 8000 रुपये का litter ही लगेगा। और मुझे लग रहा है कि इसमें चिक्स का ग्रोथ भी अच्छा होगा अगर आप छोटी सी मैनेजमेंट जो नीचे बीट पड़ रहा है उसको अगर ठीक तरह से आप मैनेजमेंट कर पाओगे तो डेफिनेटली इसमें रिज़ल्ट अच्छा होगा। देखता हूँ, और बहुत सारे कमेंट्स आ रहा था तो इसलिए मैं थोड़ा सा मेरा जो नज़र है मैं बता दिया। तो दोस्त इसी के साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर पोल्ट्री फार्म को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।